डुमरी उपचुनाव को लेकर चुनाव प्रचार थमने के साथ ही राजनीतिक पारा चढ़ गया है। नेताओं कार्यकर्ताओं का एक दूसरे पर आरोप प्रत्यारोप बढ़ गया है। गिरिडीह से सांसद chandraprakashchaudhry के मकोली के सेंट्रल कॉलोनी स्थित आवासीय कार्यालय में बेरमो चंद्रपुरा पुलिस ने रविवार रात छापेमारी की। सांसद चौधरी उस वक्त घर में नहीं थे। सांसद प्रतिनिधि दीपक महतो ने बताया कि 20 की संख्या में पुलिस के जवान आए थे, पर उनके हाथ कुछ नहीं लगा। पुलिस के अफसरों ने सभी लोगों से आईडी कार्ड मांगा, सभी ने कार्ड दिखा दिया। उधर छापेमारी को लेकर बेरमो थाना प्रभारी अशोक कुमार ने कहा, डुमरी उपचुनाव को लेकर संदेह के आधार पर सभी जगह जांच पड़ताल की जा रही है। जांच के क्रम में सांसद के आवास पर भी पुलिस पहुंची थी। वहीं इसको लेकर सियासत तेज हो गई है। भाजपा के प्रदेश प्रवक्ता pratulsahdev ने कहा है कि डुमरी उपचुनाव के वोटिंग शुरू होने के सिर्फ 36 घंटे से भी कम समय रहते आजसू के वरीय नेता और सांसद chandraprakashchaudhry जी के यहां छापेमारी एक बड़े षड्यंत्र का हिस्सा लगता है। डुमरी में निश्चित हार की आशंका से hemant sarkar बौखलाहट में आ गई है और किसी हद तक जा सकती है।
देखिए, डुमरी उपचुनाव की वोटिंग शुरू होने के सिर्फ 36 घंटे पहले आजसू के वरीय नेता और सांसद chandraprakashchaudhry के घर छापे मारकर इस सरकार ने यह सिद्ध कर दिया है कि उसे पता है कि डुमरी उपचुनाव में वो बड़ी हार की ओर बढ़ रही है और निराशा और हताशा के इस दौर में वो सारी सीमाएं, सारी मर्यादाओं को लांघ रही है। इससे पूर्व भी भाजपा के सांसद आदित्य साहू के कमरे की देर रात होटल त्रिशा में तलाशी ली गई थी और ऐसे दर्जनों उदाहरण हैं कि एनडीए के नेताओं, कार्यकर्ताओं की सभाओं में अवरोध पैदा करने की कोशिश की गई, उनकी तलाशी ली गई, उन्हें रात रात भर डिटेन किया गया। तो हमारा मानना है कि यह कैसा न्याय कि जितनी छापेमारी और कार्रवाई हो रही है वो सिर्फ एनडीए के नेताओं क्या हो रही है और आईएनडीआई के गठबंधन के एक भी नेता के यहाँ इस तरह की कार्रवाई नहीं हुई। पुलिस को सरकार का टूल किट नहीं बनना चाहिए। हम चुनाव आयोग से मांग करते हैं इस मामले को वो संज्ञान ले। बहरहाल उन्होंने chandraprakashchaudhry के घर छापेमारी करके यह सिद्ध कर दिया है कि डुमरी की जनता आजसू के उम्मीदवार को बड़ी जीत दिलाने जा रही है।
अपने राज्य से जुड़ी हर ताजा खबरों के लिए आप हमें सब्सक्राइब करें, साथ ही बेल आइकन बटन दबाना ना भूलें।